Hello everyone, welcome to only IAS. तो इंतज़ार की घड़ियाँ खत्म हुई और हम फटाफट से आंसर की डिस्कस कर लेते हैं UPSC cse 2020 का। ठीक है, सबसे पहले एक बार एक रफ आइडिया आपको देता हूँ पेपर के बारे में। कल का पेपर कितने क्वेश्चंस किस पोर्शन से कितने आए, अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज़ हैं, क्योंकि इसमें आपको भी पता है कि बहुत सारे ऐसे पोर्शंस होते हैं कि दो सब्जेक्ट्स में कंफ्यूजन है कि ज्योग्राफी का है कि इन्वायरमेंट का है। उन सबको या फिर उन सब की लड़ाई में ना पड़ते हुए हम सिंपली एक रफ एस्टिमेट लेके अगर चलें तो सबसे पहले जो पॉलिटी का है, लगभग लगभग पॉलिटी एंड गवर्नेंस वाले पोर्शन से अप्रॉक्सीमेटली 15 से 18 क्वेश्चंस आए हैं। ठीक है, अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज़ में ही बात करेंगे और सबसे ज़्यादा आप बोल सकते हो पॉलिटी, और इसके बाद फिर है हमारा हिस्ट्री। हिस्ट्री में जो मेजर पोर्शन रहा है एज यूजुअल मॉडर्न हिस्ट्री का रहा है, 8 से 10 क्वेश्चन के लगभग आए हैं यहाँ से। इसके अलावा एंशिएंट हिस्ट्री लगभग जैसे हर साल होते हैं, इस बार भी ऐसे 5-6 क्वेश्चंस रहे हैं इसके। और मीडिवल हिस्ट्री जिसमें पिछली बार थोड़ा सा बोलबाला बढ़ा था और बच्चों ने पढ़ना स्टार्ट भी कर दिया था, वो अब फिर से बंद कर देंगे क्योंकि एक क्वेश्चन आया है। इसके अलावा ओवरऑल देखा जाए तो 1 से 2 क्वेश्चन आप कर लो यहाँ पर। कुछ लोग क्योंकि मिडिवल हिस्ट्री के टाइम पीरियड में भी थोड़ा सा वो कंफ्यूज होंगे, तो 1 या 2 क्वेश्चन आप दोनों कर सकते हो। हिस्ट्री के बाद जो मेजर सेक्शन हमारा कवर करता है वो है हमारा इकोनॉमी। इकोनॉमी से टोटल ओवरऑल सत्रह से अठारह, सोलह से अठारह क्वेश्चंस आए हैं अप्रॉक्सीमेटली। इसके बाद ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट आप ले सकते हो। ठीक है, दोनों को कंबाइन कर दिया है क्योंकि आ, या फिर अगर अलग-अलग भी अगर आप देखना चाहो तो मान लो ज्योग्राफी से अगर केवल हम बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 14 से, बहुत सारे जगहों पर मैंने अभी पढ़ रहा था तो मैं किसी ने 6 लिखे हैं, किसी ने 8 लिखे हैं, तो हो सकता है वो ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट वाला थोड़ा सा मिस मतलब ओवरलैप कर रहा होगा ना, तो वहाँ पर वो लोगों ने नहीं किया होगा उतने अच्छे से। ज्योग्राफी में आप बोल सकते हो अप्रॉक्सीमेटली 10 टू 14 क्वेश्चंस आए हैं और हमारे इन्वायरमेंट में 15 से 16 क्वेश्चंस आए हैं। ओवरऑल देखा जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 25 से 30 क्वेश्चंस हैं हमारे ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट का मिला के। इसके बाद हमारा इसमें अगर हम बात करें और कौन सा बचा हमारा subject, science and tech, important question. Science and tech जो है उससे हमारे आए हैं अप्रॉक्सीमेटली 14 से 16 क्वेश्चंस। तो मेजर मेजर जो हमारे सेक्शंस हैं वो तो है polity, history, economy, science and tech, geography और एनवायरनमेंट। इसके अलावा कुछ मिसलेनियस के पोर्शंस अगर बचते हैं तो 2 से 3 क्वेश्चन जो भी बचे हैं आप उनको मिसलेनियस में डाल देना। बैलेंस्ड पेपर था इस बार, ऐसा नहीं बोल सकते हम कि किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन पर फोकस किया गया जिससे 35-40 क्वेश्चन पूछ लिए या 25-30 क्वेश्चन पूछ लिए, ऐसा नहीं था। बैलेंस्ड पेपर था। पेपर मैक्सिमम लोगों की ओपिनियन यही है कि पिछली बार से थोड़ा टफ है, क्योंकि टाइम गैप मिला है लॉकडाउन की वजह से। जिसको इस गैप को यूटिलाइज करना चाहिए था, जिन्होंने किया होगा उन्होंने बेनिफिट रीप किया होगा। अदरवाइज पेपर का लेवल वैसा ही है जिसमें कट ऑफ यूजुअल जितना हर साल जाता है अराउंड उतना ही रहने वाला है।
अब बात करते हैं हम फटाफट से आंसर्स की। देखो आंसर में सबसे पहला क्वेश्चन हम उठाते हैं, हम डिस्कस कर रहे हैं से, आ, अपना जो सेट है वो है सी, ठीक, सी सेट का आंसर है ये। सबसे पहला क्वेश्चन उसमें था फर्टिगेशन से रिलेटेड। फर्टिगेशन एग्रीकल्चर क्या होता है, सबसे पहले तो यही पता करना बड़ा ज़रूरी था। क्या होता है ड्रिप इरिगेशन सिस्टम, आप सबने समझा होगा। ड्रिप इरिगेशन में जो पानी, मान लो ड्रिप इरिगेशन में पानी कहाँ से आता होगा, कहीं टंकी वगैरह से कनेक्शन देते होंगे ना, वहीं टंकी में फर्टिलाइज़र भी डाल दो और ड्रिपिंग के साथ साथ फर्टिलाइज़र भी पहुंच जाए, उसी को बोलते हैं फर्टिगेशन एग्रीकल्चर। उसमें पूछा गया कि भाई इन स्टेटमेंट्स में से चार स्टेटमेंट दिए, कौन सा सही है। इसमें केवल पकड़ना था सेकेंड स्टेटमेंट को। इसमें लिखा हुआ था कि ये all other phosphatic fertiliser possible है इस फर्टिगेशन एग्रीकल्चर की वजह से, लेकिन जब हमने एग्रोपीडिया की साइट उठाई और वहाँ से देखा तो उन्होंने साफ साफ लिखा था कि फॉस्फोरस फर्टिगेशन में जब भी हम ड्रिप इरिगेशन सिस्टम के साथ क्लब करते हैं तो वो लोग क्लॉगिंग करते हैं। क्लॉगिंग मतलब इकट्ठा गांठ बना लेते हैं, जिससे कि ड्रिप इरिगेशन में तो काम ही नहीं कर सकते। इसीलिए सेकंड स्टेटमेंट गलत है और ऐसा करने के साथ ही साथ हमारा सी स्टेटमेंट सही हो जाएगा। बिल्कुल सही, कोई कंफ्यूजन आपके मन में अगर बचता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक स्क्रीनशॉट है, आपको ये PDF वगैरह सब कुछ मिल जाएगी, आप उतना टेंशन मत लो, केवल आप समझ लो चीज़ों को। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जहाँ पर भी फॉस्फेट लिखेंगे वो इनसॉल्युबल होगा। यहाँ पर भी अमोनियम फॉस्फेट लिखा इनसॉल्युबल है, आयरन फॉस्फेट लिखा इनसॉल्युबल है, मतलब जहाँ पर भी फॉस्फेट डाल दे रहे हैं वो इनसॉल्युबल हो रहा है, वो क्लॉगिंग कर ले रहा है, ठीक है। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कंसिडर द फॉलोइंग मिनरल्स। इसमें से आपको ये बताना था कि किनको मेजर मिनरल्स ऑफिशियली डेजिग्नेट किया गया है। अब ये पता लगा पाना तो बड़ा ही मुश्किल क्वेश्चन है ये, यूजुअली कोई नहीं याद करता। बेंटोनाइट, क्रोमाइट, क्यानाइट, सिलीमेनाइट, पता नहीं क्या है ये सब, ठीक है। फिलहाल हम अपने आंसर की तरफ जाते हैं। आंसर इसका डी है पहला, क्योंकि जो बेंटोनाइट है वो गवर्नमेंट ऑफिशियल साइट्स पर हमने देखा, अर्थपीडिया पर, तो वहाँ पर बेंटोनाइट जो है वो उनके मिनरल, माइनर मिनरल्स में से काउंट हो रहा था, ठीक है। बाकी के जो एक, तीन, सॉरी, दो, तीन और चार थे, क्रोमाइट, क्यानाइट और सिलिमेनाइट, ये हमें मिल गए गवर्नमेंट की ही ऑफिशियल साइट पर, ये रहे दो, तीन और चार, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो गया सेकंड का, डी आंसर हो गया। तीसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं, ये ओशियन मीन टेम्परेचर की बात करते हैं। देखो दो चीज़ें होती हैं, एक होता है सी सरफेस टेम्परेचर और एक होता है ओशियन मीन टेम्परेचर। तो सी सरफेस टेम्परेचर से भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग मेजर करते हैं और ओशियन मीन टेम्परेचर से भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग इवेल्युएट करते हैं। स्पेसिफिकली हम लोग इंडियन ओशियन में जब बात करते हैं तो मानसून को प्रिडिक्ट करना, क्योंकि हमारे इंडिया में सबसे बड़ा जो क्वेश्चन मार्क बनाया हुआ है कि भैया ये मानसून कैसे आता है, उसके पीछे कौन-कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं। आठ दस फैक्टर हम खोज चुके हैं, लेकिन फिर भी कभी ना कभी गलतियां कर ही देते हैं, तो हम हमेशा परेशान रहते हैं इस चीज़ में, ठीक है। इसीलिए एक और मेथड है जिसका नाम है ओशियन मीन टेम्परेचर, ये भी काम करता है हमारा मानसून प्रेडिक्ट करने के लिए। इसीलिए जो सेकंड स्टेटमेंट है वो हमारा करेक्ट हो जाता है कि हम यूजुअली इसको यूज़ करते हैं टू एक्सेस वेदर, कि रेनफॉल कितना आने वाला है मानसून में, कम आएगा ज़्यादा आएगा, कितने टाइम पीरियड के लिए आएगा, वो सब। तो सेकंड स्टेटमेंट तो सही है। फर्स्ट स्टेटमेंट आप ध्यान से देखना, इसमें लिखा हुआ है कि हम ऐसे आइसोथर्म पर बात करते हैं। मान लो कि ये हमारा ओशियन हो गया, ठीक, क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, इसमें पूरा पानी भरा हुआ है। अब हमने बोला कि भाई हम देख रहे हैं 26 डिग्री सेल्सियस का आइसोथर्म। अब नीचे आपको पता है कि टोपोग्राफी हमारे ओशियन सरफेस का कुछ तो होगा, कहीं पहाड़ होंगे, कहीं गड्ढे होंगे, ऐसे ऐसे होगा ना। अब इसने क्या बोला ना कि आइसोथर्म हमारा 129 मीटर मतलब 129 मीटर के ही डेप्थ पर होगा। अरे हम एक रेंज लेके चलेंगे ना भाई कि इतना ऊपर से लेके इतना नीचे तक हमारा जब नीचे वाला टोपोग्राफी वेरिएट कर रहा है तो उसी से मिलता जुलता कुछ हमारा आइसोथर्म भी तो वेरिएट करेगा ना। तो इन्होंने बोला चलो 26 डिग्री सेल्सियस का आइसोथर्म हम बनाते हैं, बट इसकी हाइट इन्होंने फिक्स कैसे कर दी कि 129 मीटर डेप्थ पर ही हमें 26 डिग्री सेल्सियस हर जगह मिल जाएगा। कहाँ पर? ये इन्होंने बताया कि साउथ वेस्टर्न इंडियन ओशियन में। तो ये तो स्टेटमेंट वैसे ही गलत है, बहुत ऑब्सोल्यूट स्टेटमेंट दे दिया है फिलहाल द हिंदू के सोर्स में। यहाँ पर सोर्स का ये लिंक भी दे दिया है हमने, और यहाँ पर जो स्क्रीनशॉट लगा है ये रहा लिंक, आप इस पर देख ले, देख लेना। फिलहाल इसमें कुछ ऐसा लिखा हुआ है कि, कि OMT जो कि 26 डिग्री के आइसोथर्म पर है वो 50 से 100 मीटर डेप्थ की वेरिएशन पर आता है, ठीक है। मतलब हमारा घूम फिर के यही आता है कि हम 50 से 100 डिग्री डेप्थ तक वेरिएशन लेके चलेंगे। ऑब्वियस सी बात है, इसमें गलत हो जाएगा ये पहला स्टेटमेंट, तो केवल दूसरा सही है। आंसर हमारा बन गया इसमें बी, टू ओनली, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन जिसमें केमिकल फर्टिलाइजर की बात की गई है, बोला है कि बताओ इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला इन्होंने बताया है, हमारा आंसर सबसे पहले स्टेटमेंट पर ही बेस्ड है, पहला इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि इसमें बोला कि गवर्नमेंट ऐसे फर्टिलाइजर, केमिकल फर्टिलाइजर जो होते हैं मार्केट ड्रिवन जिनको हम लोग बोलते हैं, उनको एडमिनिस्टर नहीं करता है। ये तो स्टेटमेंट गलत है। इन्होंने साफ साफ अब यहाँ पर हमारे जो केमिकल एंड फर्टिलाइजर मिनिस्टर हैं, यूनियन मिनिस्टर हैं डी वी सदानंद गौड़ा जी, उन्होंने ही ये बात बोली थी। लगभग लगभग यहाँ पर आप देख सकते हैं कि government is implementing nutrient based subsidy. साथ ही साथ इन्होंने ये भी बोला था कि various subsidised P N K fertiliser covered under N B S policy, मतलब कि जो हमारी न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी स्कीम है उसके अंदर हम लोग इसको रखेंगे और हम लोग रेट डिसाइड करेंगे, द पर K G subsidy rate on the nutrient are covered, ठीक है। तो है, कोई टेंशन नहीं है, पहला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है। दूसरा जो है एमोनिया हमारा नेचुरल गैस से प्रोड्यूस होता है, इनपुट उसका नेचुरल गैस से आता है, तो यहाँ पर उसका ऑफिशियल साइट का, ये तो इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल था, वहाँ से हमने उठा लिया था, और ये दोनों ही हमने उठाया है गवर्नमेंट की साइट से, consequential dot I C A dot O R G से। तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है। क्यों? क्योंकि जहाँ पर प्रोसेस अमोनिया फॉर्मेशन होता है वहाँ पर हम लोग नेचुरल गैस से बनाते हैं। दूसरी चीज़ कि सल्फर पहली बात तो इन्होंने ये बोला कि रॉ मटेरियल है फॉस्फोरिक एसिड फर्टिलाइजर का, तो बिल्कुल देखो क्या होता है कि फॉस्फोरिक एसिड फर्टिलाइजर की जब हम मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में जाते हैं तो दो प्रोसेस आता है, एक हमारा है वेट प्रोसेस, एक है हमारा थर्मल प्रोसेस। वेट प्रोसेस में हम लोग सल्फ्यूरिक एसिड का यूज़ करते हैं और सल्फ्यूरिक एसिड में सल्फर आता ही है, ठीक है। तो और दूसरा इन्होंने स्टेटमेंट में क्या बोला था कि इन्होंने बोला कि भाई सल्फर एक तो हमारा रॉ मटेरियल है ही है, साथ ही साथ ऑयल रिफाइनरीज का बाई प्रोडक्ट भी है। मतलब दो दो एक ही स्टेटमेंट में दो दो चीज़ हमसे पूछ रहे हैं, मतलब ज़्यादा शातिर बन रहे हैं ये, कोई बात नहीं है। तो ये हमारा सल्फर जो है उसका भी सेम आर्टिकल में ही ये चीज़ें लिखी हुई थी, तो आप इसको यहाँ से पढ़ सकते हैं। फिलहाल हमारा दूसरा और तीसरा दोनों स्टेटमेंट सही है, इसीलिए हमारा आंसर फोर्थ का बी हो जाएगा। पांचवें आंसर की तरफ बढ़ते हैं। पांचवा आंसर है हमारा इंडिया डिजर्ट नेशनल पार्क के बारे में पूछा गया है। ये बताया गया दो ही डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है, तो बिल्कुल जी हाँ, यहाँ पर इन्हीं के ऑफिशियल साइट से, मतलब राजस्थान, ये यूनेस्को की साइट से हमने उठाया और यूनेस्को की साइट में साफ साफ लिखा हुआ है कि ये दो डिस्ट्रिक्ट बाड़मेर और जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट में ही फैले हुए हैं, ठीक है, जिसमें से मेजर हिस्सा जो है वो जैसलमेर में है, ठीक है। अब दूसरा है कि पहला स्टेटमेंट तुम्हारा सही हो गया, मतलब बी ऑप्शन चलो हमारा कट गया। फिर हमारा आता है कि there is no human inhabitation inside the park. Usually क्या होता है, नेशनल पार्क के अंदर ह्यूमन इनहेबिटेशन नहीं देखते हम लोग, लेकिन यहाँ पर लो ह्यूमन पॉपुलेशन है, यहाँ पर कुछ ही लोग हैं, मतलब चार से पाँच परसेंट पर स्क्वायर किलोमीटर पर हम देख सकते हैं, लेकिन है यहाँ पर लोग, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हो जाता है गलत, और इसके गलत होते ही हमारा आंसर आ जाता है वन एंड थ्री। यहाँ पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पाई जाती है, ये स्टेटमेंट तो यूनिवर्सल है, सबको पता है कि ये स्टेटमेंट सही होना है, इसीलिए हमारा एक ऑप्शन और एलिमिनेट, मतलब हमें कंफ्यूजन होना चाहिए था, या तो पहला तीसरा होगा या तो पहला दूसरा तीसरा होगा, मतलब सारा का सारा खेल सेकंड स्टेटमेंट पर टिका हुआ था। फिलहाल करेक्ट आंसर वन एंड थ्री है। यहाँ पर मैप वगैरह मैंने दे दिया है आप लोगों के लिए और सिमिलर फॉर्म में यहाँ पर सब चीज़ें लिखी हुई हैं। अब आसान सा क्वेश्चन, सियाचिन ग्लेशियर कहाँ पर है? तो हमने साफ साफ इसको पढ़ा हुआ है हमेशा। कंफ्यूजन हो सकती है कि अक्साई चीन के ईस्ट में है क्या या फिर नुब्रा वैली के नॉर्थ में है। तो आप ये वाला मैप देखना, ये रहा हमारा नुब्रा वैली और इसके जस्ट नुब्रा वैली के ऊपर है हमारा सियाचिन ग्लेशियर, ठीक है। तो आंसर हमारा डी हो जाएगा, नॉर्थ ऑफ नुब्रा वैली, सिक्स का डी। सेवेंथ का ये इन्होंने थोड़ा सा फंसाने वाला क्वेश्चन पूछा था, बट स्टिल हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? देखो, एक तो हमें पता है कि द्वार समुद्र जो है ना वो कर्नाटका में है, ये यूजुअली पता होता है। भिलसा, जिसको हम लोग विदिशा के नाम से भी जानते हैं एंशिएंट टाइम पर, जिस टाइम पर सुल्तान जलालुद्दीन और अलाउद्दीन खिलजी जब ये परमार सिटी पर आक्रमण कर रहे थे ना, वहाँ पर जिक्र किया गया था। और भिलसा जो है वो एक्चुअल में हमारे मध्य प्रदेश में ही है। तो पहला स्टेटमेंट सही है। फिलहाल अगर आपको नहीं भी पता होगा, द्वार समुद्र से आप इसको पकड़ सकते थे कि ये स्टेटमेंट तो हमारा हो जाता है गलत। सेकंड स्टेटमेंट जैसे ही आपने काटा हमें मिले दो, पहला तो डेफिनेटली सही है, तीसरा चौथा में देखना है। तो हमें पता है गिरनगर या गिरनार गुजरात में ही है, क्योंकि हमने ज्योग्राफी में भी पढ़ा होगा कि ये जो गुजरात के अंदर जूनागढ़ वाला पूरा माउंटेन का ग्रुप है सब उसी जगह पर है। इसको रेवातक पर्वत भी बोलते हैं। तो गिरनार गुजरात में है। थर्ड स्टेटमेंट, सेकंड थर्ड भी सही है, पहला भी सही है, आंसर आ गया हमारा ए ठीक है, सेवन का ए हो गया। एट्थ स्टेटमेंट देखते हैं फटाफट से। इसमें बोला है कि छत्तीस परसेंट इंडिया के जो ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनको सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी ने ओवर एक्सप्लॉइटेड घोषित कर दिया है, क्लासीफाई कर दिया है। पता नहीं इसका, कभी ऐसा स्टेटमेंट कोई पढ़ेगा पता नहीं, मुझे नहीं लगता कोई इस तरीके से पढ़ के जाएगा। सेकंड स्टेटमेंट पर आते हैं, C G W A was formed under environment protection act, बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट यहाँ पर लिखा हुआ है। C G W B dot G O V dot in का ये स्क्रीनशॉट है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर में ये इसी से रेगुलेट होता है, तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इंडिया जो है वो one of the largest underground largest area जो है वो अंडरग्राउंड वाटर इरिगेशन में काम आता है, मतलब वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा है। तो ये चीज़ यहाँ पर इसी साइट पर लिखा हुआ था कि India is the largest user of ground water of the world. 60% Of the irrigated agriculture और पचासी परसेंट ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई जो होता है वो यही एक्विफर से होता है या ग्राउंड वाटर जिनको हम बोलते हैं। तीसरा स्टेटमेंट भी सही है, two and three is the correct answer, B हमारा सही हो गया। अगला आता है नौवां, नौवां क्वेश्चन है हमारा जिसका आंसर हमारा सी है, jet stream occurs in northern hemisphere only. अब जहां पर ओनली लगा है और हमें पता भी है कि जेट स्ट्रीम तो दोनों जगह होगा। पहला स्टेटमेंट काट दो, हमें दो ऑप्शन बी या सी में से कुछ एक चुनना है। Second statement is definitely correct कि only some cyclones develop an eye, सभी के पास आई नहीं होता है, बीच में आई नहीं बनता है, क्योंकि कुछ जहाँ नहीं बनेगा साइक्लोन्स में वो डिस मतलब ख़त्म हो जाते हैं। तो ये स्काई मेट वेदर डॉट कॉम का ये साइट है और वहाँ पर ये चीज़ लिखी हुई थी। और यूजुअली हमें, और तीसरा स्टेटमेंट तो हम तुरंत पहचान लेंगे, क्यों, देखो कैसे। इसमें लिखा हुआ है कि जो आई होता है ना साइक्लोन का वो 10 डिग्री सेल्सियस लेसर टेम्परेचर का होता है। अब हमें पता है कि सेंटर में साइक्लोन में ना नीचे लो प्रेशर कंडीशन होता है, मतलब कि हाई टेम्परेचर, यहीं से गैसेस ऊपर उठती हैं, तो भैया ये तो हमारा वार्मर होगा ना, ये ठंडा कहाँ से बन गया। तीसरा स्टेटमेंट उठा के काट दो, जैसे ही उठा के काटोगे हमें टू ओनली आंसर हमारा मिल गया, C is the correct answer. यहाँ पर लिखा है कि eye is warmer than the surrounding region, ठीक है, क्योंकि लो प्रेशर बेल्ट बनता है बीच में। दसवां, दसवां है, दसवां के आंसर सी है और इसमें हम कुछ कर नहीं सकते क्योंकि हमें बस आंसर बता सकते हैं। क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट का सबसे लार्जेस्ट एरिया टाइगर रिजर्व्स में कौन सा है, सबसे पहला नाम, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ, थोड़ा सा ये अच्छा वाह क्लियर हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हो नागार्जुन सागर श्रीशैलम जो है पहले नंबर पर, इतना स्क्वायर किलोमीटर, हालांकि आप कोई याद नहीं करेगा बट स्टिल चूंकि इंपॉर्टेंट है और ये हमेशा हम लोग पढ़ते हैं तो बहुत डिफिकल्ट तो मैं नहीं बोलूँगा इस क्वेश्चन को, यूजुअली पता होता है, बहुत सारे लोगों ने करेक्ट आंसर भी मार्क किया होगा, आई विश। दसवें का आंसर ए, सी, आ, सी है, नागार्जुन सागर श्रीशैलम। इसके बाद ग्यारहवां पे आते हैं कि अगर किसी पर्टिकुलर प्लांट स्पीशीज को शेड्यूल 6 में डाल दिया जाए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर में, तो उसका मतलब क्या होगा। सबसे पहले किसी प्लांट को डाला जाए तो कौन कौन से प्लांट है, ये कठिन कठिन से नाम लिखे हैं, पिचर प्लांट जिसमें आप लोग को पता होगा, बाकी तो मुझे नहीं लगता कि कोई ब्लू वांडा वगैरह किसी को पता हो सकता है, बाकी तो मैंने भी नहीं सुना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो इसका आंसर ए है, क्योंकि यहाँ पर लिखा है कि जब भी शेड्यूल 6 के अंदर किसी भी प्लांट स्पीशीज को डालते हैं उसका मतलब ये होता है कि हमें लाइसेंस लेने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर आप देखोगे ना साफ साफ लिखा हुआ है, इन्हीं के आर्काइव से हमने उठाया है, ठीक है। इन्होंने लिखा है कि इसका मतलब ये है कि no person shall cultivate a specific specified plant except under and in accordance with a licence granted by the chief wild wildlife warden. जब तक चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन से लाइसेंस नहीं मिलता है तो कोई भी प्लांट स्पीशीज को, स्पेसिफाइड प्लांट को हम कल्टीवेट नहीं कर सकते। यही लिखा है कि अगर किसी को कल्टीवेट करना है तो हमें एक लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी। पहला स्टेटमेंट सही है, ग्यारहवें का पहला। बारह पे आते हैं। बारह है हमारा with reference to Gupta ji dynasty. यहाँ पर बताना है गुप्ता डायनेस्टी के बाद ये लोग जो टाउन्स हैं, घंटाशाला, कदुरा और चौल, ये कैसे हैं, क्या हैं? तो बहुत सारे ऑप्शंस थे कि बुद्धिस्ट पिलग्रिमेज सेंटर हो सकते हैं, स्टोन आर्ट के लिए फेमस हो सकते हैं, पावरफुल किंगडम थे, ऐसा तो नहीं है। पावरफुल किंगडम तो सबसे ईजिली एलिमिनेशन है, होते तो हमने पढ़ा नहीं होता। खतरनाक नाम पूछा इन्होंने, घंटाशाला, कुदुरा और चौल, जिन्होंने पढ़ा होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा होगा फिलहाल ये सारी चीज़ें जो हैं ये फॉरेन ये पोर्ट्स हैं। वैसे तो चावल जो है देखो आप लीडिंग ट्रेड सेंटर है वहाँ का, फॉरेन ट्रेड यहाँ के लिए। और इसके बाद और भी आप देख सकते हो जैसे घंटाशाला है वो कृष्णा रिवर के ग्यारह किलोमीटर दूर पर था और यहाँ पर भी एक फ्लरिशिंग टाउन था। ये सारे ट्रेड के लिए जाने जाते थे, तो इसीलिए port handling foreign trade, A is the correct answer. Twelve का ए है। थर्टीन पर आते हैं, स्टेटमेंट पहला है, इसमें पूछा गया था कि जीरो टिलेज अगर हम बात करते हैं तो इसके एडवांटेजेस या एडवांटेज क्या हो सकते हैं। आंसर डी है, सभी हो सकते हैं। जैसे कि इसने बोला है कि अगर हम लोग वीट को सो करते हैं तो उसमें ज़रूरी नहीं है कि हम लोग उसके पिछले वाले क्रॉप को बर्न करें, तो ये तो जायज़ सी बात है, ये तो हम लोग मना कर रहे हैं कि भाई ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन है जीरो टिलेज। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही। Without the need of nursery of rice sapling, direct planting of paddy seed in the wet soil is possible, बिल्कुल पॉसिबल है। अगर हम लोग राइस सैपलिंग नर्सरी से मतलब नहीं भी लेते हैं तो भी डायरेक्ट प्लांटिंग हम कर सकते हैं। उसका यहाँ पर वीट डॉट ओ आर जी पर ये साइट लिखा हुआ था। और सॉरी दूसरा स्टेटमेंट जो है वो विकासपीडिया से हमने लिया था, जिसमें जीरो टिलेज ये प्रोवाइड करता है। और तीसरा statement carbon sequestration in the soil is possible, तो ये भी स्टेटमेंट सही था, ये भी यहीं से सेम साइट से ही हमने लिया था कि no tillage in agro ecosystem has been widely recommended, तो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन इन सॉइल हो सकता है। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, D is the correct answer. Thirteen का डी है। फोर्टीन का ये है कि इंडिया की नेशनल पॉलिसी बायोफ्यूल पर जो भी अभी आई है उसमें बायोफ्यूल के प्रोडक्शन के लिए कौन कौन से रॉ मटेरियल्स यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें एक चीज़ देखो, इसको थोड़ा सा हम जूम करते हैं। सबसे पहले कसावा ये लिखा हुआ है, ठीक है, यही petroleum dot N I C dot in से है कि इन्होंने बताया कि बायोफ्यूल के लिए हमारे डोमेस्टिक रॉ मटेरियल्स कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर एक तो कसावा है, फिर ग्राउंडनट, यहाँ पर एक चीज़ जो नहीं है वो है हमारा ग्राउंडनट सीड्स, यहाँ पर कहीं नहीं लिखे हुए थे। इसके अलावा आप देखो कि जैसे जो खतरनाक चीज़ें जैसे रोटन पोटैटोज़, यहाँ पर साफ साफ लिखा है रोटन पोटैटोज़। इसके बाद लिखा हुआ था शुगर बीट, तो शुगर बीट भी लिखा हुआ है, वीट भी लिखा हुआ है, और ये रहा शुगर बीट। तो सारी चीज़ें हैं, A is the correct answer. बाकी इसमें कौन कौन से नहीं थे, हॉर्स ग्राम नहीं लिखा हुआ है और हमारा ग्राउंडनट सीड्स नहीं लिखा हुआ है, ठीक है।
15 का ए आंसर है हमारा। इसमें पूछा गया था कि सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन का मतलब क्या है, मॉनेटरी वैल्यू का। साफ साफ पता चल रहा है कि लॉन्ग टर्म डैमेज जो भी पर ton of carbon dioxide emission से होगा एक साल में, उसी को हम लोग सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन बोलेंगे। यहाँ पर एक R T F dot O R G का एक ऑफिशियल साइट था, वहाँ से हमने उठाया था। साफ साफ लिखा है कि सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन का डेफिनेशन क्या है, ये लिखा हुआ है। Estimate in dollars of economic damage, कि इससे ग्रीन हाउस गैसेस का मतलब साफ साफ है, कोई टेंशन नहीं है, पढ़ लेना आप आराम से। पहला स्टेटमेंट सही है। सोर्स हमने द हिंदू के आर्टिकल से भी उठाया है, वहाँ से भी हमें सेम आंसर मिल रहा है। 16 जो है with reference to pulse production in India, यहाँ बताना है। सबसे मज़ेदार क्वेश्चन था, इसमें लिखा हुआ है कि ग्रीन ग्राम जो है ना वो सारे पल्स प्रोडक्शन का आधा यही बनाता है। भैया हर-, हरा मटर कितना खाता है, ठंड में हम लोग खाते हैं, और इसके वजह से आधा यही ले लेगा, हो ही नहीं सकता। और ग्राम तो पता नहीं कितने, काबुली चना खाते हैं हम लोग, छोले वाले चने जिसको बोलते हैं, ब्लैक वाले खाते हैं, ये हरे चने खाते हैं, तो उसमें से हरा चना दूसरा पहले ही स्टेटमेंट काट दो, हमारा आंसर आ गया वन ओनली। ठीक है, तो बस आंसर आ गया। बाकी के सोर्सेज यहाँ पर विकासपीडिया से हमने लिख दिए हैं, जो कि बाकी के दो स्टेटमेंट्स को जस्टिफाई करता है। 17 का ए, 17 में पूछा गया है कि भाई अब आपको पहचानना है, आपकी बुद्धिमानी का ये, अ, क्या बोलते हैं क्वेश्चन है कि आप पहचान के दिखाओ, पहचान कौन, तो सब ट्रॉपिकल <laughs> नेचर का है ये। और सबसे खतरनाक जो इसको पहचानने का है वो है एटलीस्ट 210 फ्रॉस्ट फ्री डेज चाहिए इनको। ठीक है, कॉटन आंसर है, सिंपल सी बात है। गूगल पे अगर आप सिंपल सर्च करते हो ना कि it requires at least 210 frost free days, सबसे पहला आंसर कॉटन ही मिलेगा। मतलब एकदम रटा हुआ है, हर जगह लिखा हुआ है कि 210 फ्रॉस्ट फ्री डेज किसको चाहिए, कॉटन को चाहिए। ठीक है, सिंपल सा है, कॉटन इसका आंसर है। और भी मल्टीपल सोर्सेज से हमने विकासपीडिया वगैरह से भी इसको, एक तो यू आर्टिकल लाइब्रेरी से हमने देखा था और विकासपीडिया से भी हमने देखा था, दोनों से सेम आंसर आ रहे थे। 18वां है सोलर वाटर पंप्स, बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है। इसमें लिखा हुआ है ना कि सोलर पावर को हम लोग सबमर्सिबल पंप के लिए नहीं यूज़ कर सकते। भाई सोलर पावर है, एक बैटरी के जगह चार बैटरी लगा दो, सबमर्सिबल पंप का ही नहीं यूज़ होगा। पहला स्टेटमेंट गलत। उसी तरीके से दूसरा भी लिखा है कि हम सेंट्रीफ्यूगल पंप तो यूज़ कर सकते हैं लेकिन पिस्टन वाला नहीं यूज़ कर सकते, ये भी गलत, हो ही नहीं सकता। भाई सोलर पावर है, पावर जिसको दोगे वो वही मशीन चलाएगा। दोनों स्टेटमेंट गलत है। D is the correct answer. Sources यहाँ पे लिखे हुए एग्री फार्मिंग डॉट इन का सोर्स है। 19वें का सी है, इसमें बताया कि करंट ट्रेंड को देखते हुए शुगर केन कल्टीवेशन की बात करते हैं। इसमें पहला है कि एक तो सब्सटेंशियल सेविंग जो सीड के होते हैं, सीड मटेरियल्स के होते हैं, वो बड चिप सेटलिंग से हो सकता है। सबसे पहला बड, बड चिप सेटलिंग, ये शुगर केन के प्लांटेशन में यूज़ होता है। ठीक है, तो हमने, अ, रिसर्च गेट का एक आर्टिकल उठाया और वहाँ से साफ-साफ देखा कि यहाँ पर जो ये लिखा हुआ है ना बड चिप सेटलिंग, उससे ये काम बनता है अपना, तो शुगर केन में यूज़ होता है। दूसरा है कि when direct planting of sets is done the germination percentage is better with single budded sets as compare to sets with many buds. देखो क्या है कि ये स्टेटमेंट कहीं पर सही नहीं है। चौथा स्टेटमेंट की बात करते हैं हम फिलहाल के लिए। चौथा स्टेटमेंट लिखा था कि sugar cane can be cultivated using सेटलिंग प्रिपेयर्ड टिश्यू कल्चर से। तो यहाँ पर रिसर्च गेट में ही साफ साफ लिखा था कि seedling prepared from tissue culture और single buds in necessary are being used. तो इससे हमने समझ लिया कि भाई चौथा स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट सही है, तो एक ही ऑप्शन मिल रहा था सी, इसीलिए हमने मार्क कर दिया 19 का सी। बीसवां क्वेश्चन पर आते हैं जिसका आंसर है डी, और इन्होंने पूछा है कि इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें तो इसके प्रैक्टिसेस में कौन से फॉलोइंग हम लोग करेक्ट बता सकते हैं। तो इसमें क्या क्या होता है, तो सबसे आराम सी बात है कि भाई चारों हो सकते हैं। क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन बिल्कुल हो सकता है, लेग्यूम इंटेंसिफिकेशन भी हो सकता है, टेंसियोमीटर यूज, देखो यही एक खतरनाक सा है कि टेंसियोमीटर क्या होता है। देखो टेंसियोमीटर एक सॉइल का साइंस है, जिस एक ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम लोग ये देखते हैं कि कितना वाटर हमें ज़रूरत है, ठीक है। अब खतरनाक तो है, देखो नहीं पढ़ता है कोई, लेकिन ऐसे क्वेश्चन में जब यूपीएससी को भी पता होता है कि कोई नहीं पढ़ेगा ये सब, लेकिन फिर भी ऐसे में यूजुअली ऑल करेक्ट ही होता है, तो इसीलिए ऑल करेक्ट है। वन टू थ्री फोर चारों आंसर हैं। फिलहाल सारे सोर्सेज यहाँ पर लिखे हुए हैं। वर्टिकल फार्मिंग वगैरह तो हम जान रहे हैं, फिलहाल हमें जो जो डाउटफुल सिचुएशन था वो थर्ड का ही था, लेकिन ऐसा वन टू फोर कहीं पर स्टेटमेंट भी नहीं था, तो इसीलिए हम यूजुअली वन टू थ्री फोर पर ही जाते। ट्वेंटी वन का आंसर बी है। इसमें जो खतरनाक पोर्शन था वो पकड़ने वाला और बहुत आसान था, वो था श्रमण। श्रमण जो है ना वो प्रीस्ट विथ हाई क्लास नहीं होते। श्रमण मतलब होता है एसेटिक या ऑस्टेरिटी, जो ऑस्टेरिटी या एसेटिक परफॉर्म करते हैं। ये नितिन सिंघानिया का हमने पेज का फोटो लगाया हुआ है, आप 12.6 पर जाके देखना, वहां पर यही चीज़ लिखी हुई है। तो ये स्टेटमेंट गलत होता है और इसके गलत होते ही हमारा आंसर आ गया B one and three only, ठीक है। बाकी 22 with reference to Indian elephants consider the following statement. Indian elephant पे क्वेश्चन इस बार आना ही था, यूजुअली पहले से ही गेस्ट था, बहुत न्यूज़ में था एलिफेंट का, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले ये कि फीमेल जो है वो लीड करती हैं, ऑब्वियसली लीड करती हैं ऐसा। और यहाँ पर हमने, अच्छा यहाँ पर ना सबसे पहचानने वाली जो बात थी वो चौथा स्टेटमेंट पर थी। इन्होंने बोला केरला जो है हाईएस्ट एलिफेंट पॉपुलेशन है, लेकिन हमें पता है कर्नाटका है, इसीलिए चौथा स्टेटमेंट काट दो। चौथा स्टेटमेंट काटते ही हमारे पास बचता है या तो पहला दूसरा सही है या तो तीसरा सही है, मतलब तीनों में से कोई भी एक सही हम बना दें या फिर कोई भी एक गलत बता दें तो हमारा आंसर निकल जाएगा। तो हमने ये पहचाना कि an elephant can normally go on calving till the age of forty year only. अब यहाँ पर ओनली लग गया तो जाहिर सी बात है ये स्टेटमेंट ही तो गलत होगा ना। चालीस साल के बाद कोई भी एक हथनी अगर काविंग के लिए आ जाए तो फिर क्या होगा, ये स्टेटमेंट तो गलत हो जाएगा ना। तो तीसरा स्टेटमेंट काट दो, आंसर हमारा वन एंड टू आ गया। वैसे सोर्सेज में द हिंदू के आर्टिकल में भी सेम चीज़ लिखी हुई थी, और साथ ही साथ यहाँ पर हमने कुछ क्लिपिंग्स भी लगा दिए जिसमें साफ साफ पहले और दूसरे स्टेटमेंट के जस्टिफिकेशंस लिखे हुए हैं। बढ़ते हैं ट्वेंटी थर्ड की तरफ। प्रोटेक्टेड एरियाज की बात की गई है, बताना है कावेरी बेसिन में कौन कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज आते हैं। नागरहोल, पापीकोंडा, सत्यमंगलम टाइगर और वायनाड वाइल्ड लाइफ। हर साल पूछते हैं, इसी रीजन से क्वेश्चन आता है। तो कावेरी रिवर बेसिन यहाँ पर है, ये फैला हुआ है देखो तमिलनाडु, कर्नाटका और केरला और पुडुचेरी की यूनियन टेरिटरी में। बट यहाँ पर अगर आप देखो कि पापीकोंडा, पापीकोंडा नेशनल पार्क जो है ना वो आंध्र प्रदेश में है, और आंध्र प्रदेश में आप देखो कि ऐसा चीज़ का यहाँ इस वाले रीजन में नहीं है।
ठीक है, तो उधर रीजन में तो जान ही रहे हैं हम, तो इसीलिए सेकंड स्टेटमेंट जो है वो गलत है। और एक तो हमें पता है नागरहोल जो है वो तो हमें पता है, देखो कि वो कावेरी बेसिन पर आता है, ये यूजुअली सब लोग पढ़े होते हैं। तो first statement is definitely correct and second is definitely wrong. देखते हैं कौन से में मिलता है। पहला स्टेटमेंट सही है, मतलब वन सी मतलब ए सी डी हमारे प्रोबेबल हैं और जिसमें से सेकंड इज डेफिनेटली रॉन्ग, तो ये भी कट गया, ये भी कट गया, आंसर आ गया हमारा C, one three and four is the correct answer. ठीक है, उसके बाद 24 ये पूछ रहे हैं कि, अ, सिलोन, फ्रॉग मॉथ, कॉपर स्मिथ, बारबेट और ख़तरनाक जानवर, ये पूछा है, वैसे जानवर नहीं है, बर्ड्स हैं सारे। अ, ये कौन सी स्पीसीज में आते हैं, वैसे नहीं पता होगा किसी को क्योंकि पता नहीं तुक्के मारने वाली ही चीज़ थी, बट इनके फोटोज़ देख लो, सारे के सारे क्या हैं, बर्ड्स हैं, तो कोई डाउट ही नहीं। 24 का ए आंसर है। ट्वेंटी फिफ्थ की बात करते हैं, सॉरी सॉरी मैं ट्वेंटी फिफ्थ तक ही डिस्कस करूँगा, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में, आ, फिर से एक वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। ट्वेंटी फिफ्थ जो है तुरंत ही आ रहा है, दूसरा भी टेंशन मत लेना आप। ये, अ, बारहसिंगा के बारे में पूछा गया था कि भाई बारहसिंगा जो है आपको बताओ कि जो कि घास चरने वाला, मतलब कि ग्रामीणीवोरस और हार्ड ग्राउंड पर थ्राइव करने वाला, ये जो इंडियन स्वैम्प डियर जिसको हम लोग बारहसिंगा बोलते हैं, वो और कौन से कंजर्वेशन सब स्पीसीज में, मतलब कौन कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज में आता है, कान्हा, मानस, मुदुमलाई या तालचापर। हमें पता है कान्हा नेशनल पार्क में है बारहसिंगा, वहाँ पर कान्हा का जेवल है। ठीक है, तो बस इसको इतना मिलाओ, फिर 26 से 50 तक का एक और वीडियो बनाते हैं फटाफट से। Thank you very much for listening it very patiently friends, have a nice day. पता चल रहा है कि क्वेश्चन का लेवल ठीक ठाक सा है, बहुत डिफिकल्ट, बहुत सरल, आप सब अपने हिसाब से बता सकते हो। ठीक है, चलो okay, tata, bye bye, take care.